नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल डेली प्रोडक्ट कंपैरिजन पर। दोस्तों, running shoes एक ऐसी चीज़ है जिसे हर कोई यूज़ करता है। लोग अक्सर डेली वेयर में ऐस, इसे ही पहनना प्रेफर करते हैं, लेकिन ऐसे में उनके सामने ये समस्या ज़रूर आती है कि कौन से स्पोर्ट्स shoes उनके लिए अच्छे हैं और किन पैरामीटर्स पर वो एक स्पोर्ट्स शू का सिलेक्शन कर सकते हैं। इसी बारे में बात करने के लिए आज हम अपना ये वीडियो लेके आए हैं, जिसमें हम जानेंगे कि आपको एक स्पोर्ट्स shoes को किन किन पैरामीटर्स पर सेलेक्ट करना चाहिए और किन किन टाइप के shoes आपको मार्केट में देखने को मिलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के वीडियो को। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि स्पोर्ट्स shoes होते क्या हैं। तो स्पोर्ट्स shoes या एथनिक shoes उन फुटवेयर को रेफर करते हैं जो स्पेसिफिकली स्पोर्ट या फिजिकल एक्टिविटीज़ के लिए डिज़ाइन किए गए होते हैं। ये shoes एथलीट्स के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने और उनके पैरों को सपोर्ट करने और इंजरीज को प्रिवेंट करने के लिए तैयार किए जाते हैं। स्पोर्ट्स shoes आमतौर पर किसी भी फिजिकल एक्टिविटी के लिए कंफर्ट और फंक्शन फंक्शनैलिटी को ध्यान में रखकर डिज़ाइन किए जाते हैं। दोस्तों, ये तो बात हुई स्पोर्ट्स shoes कहते किन्हें हैं। अब हम ये जानते हैं कि स्पोर्ट्स shoes आपको किन किन पैरामीटर्स पर सेलेक्ट करने चाहिए और किस किस टाइप के स्पोर्ट्स shoes आपको मार्केट में देखने को मिलते हैं। लेकिन इस बारे में जानने से पहले हम कुछ वर्ड्स के बारे में जान लेते हैं जिनका यूज़ आज इस वीडियो में काफ़ी बार होने वाला है। तो सबसे पहला वर्ड है प्रोनेशन या प्रोनेटेड। दोस्तों, प्रोनेशन हम उस केस को कहते हैं जब आपका पैर इन्वर्ट टाइप से रखा जाता है, जैसा कि आप वीडियो में अपनी स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं। जब आपका पैर इन्वर्ट रखा जाता है तो उस केस को प्रोनेटेड फुट कहा जाता है और इस केस को प्रोनेशन कहा जाता है। सेकंड वर्ड हमारा आ जाता है सुपिनेशन या सुपिनेटेड। सुपिनेशन प्रोनेशन का ऑपोजिट होता है, यानी कि जब आपका पैर आउटवर्ड रखा जाता है। आप देख ही पा रहे हैं वीडियो में स्क्रीन पर कि जब आपका पैर आउटवर्ड रखा जाता है तो उस केस को हम सुपिनेटेड फुट कहते हैं और इस केस को या इस कंडीशन को सुपिनेशन कहा जाता है। और हमारा लास्ट वर्ड आ जाता है आर्क। आर्क क्या होता है? हमारे पैरों में एक गुलाई देखी जाती है, यानी अगर आप अपना फुट देखेंगे तो उसमें एक राउंड जैसा सर्कल देखा जाता है, वो पोर्शन आपका आर्क कहलाता है। नॉर्मली जो नॉर्मल फुट होता है उसमें आर्क थोड़ी सी कम होती है, बहुत ज़्यादा ना, ना हो और बहुत ज़्यादा कम भी ना हो, तो उसे हम मीडियम आर्क बोलते हैं और नॉर्मल फुट उसे ही कंसीडर किया जाता है। लेकिन कई सारे लोगों के पैरों में लो आर्क भी देखी जाती है या हाई आर्क भी देखी जाती है, उस केस में उसे फ्लैट फुट कहा जाता है। और जो हमारा दूसरा टाइप आ जाता है, यानी जिनमें हाई आर्क देखी जाती है, उन्हें हम हॉलो फुट कहते हैं।
आइए अब जानते हैं कि एक अच्छे running shoes सेलेक्ट करने के लिए या चूज़ करने के लिए कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को ध्यान में रखना चाहिए। तो नंबर फर्स्ट आ जाता है फुट टाइप, यानी पैरों का प्रकार। अगर आपका फिट फ्लैट है, यानी अगर आपका पैर जो है वो थोड़ा सा फ्लैट है और आपके पैरों में आर्क थोड़ी सी कम है, तो आपको ऐसे shoes लेने चाहिए जो कि आपको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करे। और वहीं अगर आपका हाई आर्क है, यानी कि मतलब आपके जो पैरों में वो राउंड शेप है वो काफ़ी ज़्यादा है, स्पेसिंग काफ़ी ज़्यादा है, तो ऐसे लोगों को कुशन shoes लेने चाहिए। सेकंड हमारा आ जाता है रनिंग स्टाइल, यानी दौड़ने का तरीका। अगर आपका जो पाँव है वो प्रोनेशन के केस में मतलब ज़्यादा रहता है, यानी इनवर्ड रोलिंग ज़्यादा करता है, तो आपको स्टेबल shoes लेने चाहिए। मीन्स आपको ऐसे shoes लेने चाहिए जो कि आपको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करे। और वहीं अगर हम सुपिनेशन केस की बात करें, यानी कि अगर आपका पैर आउटवर्ड रोलिंग ज़्यादा करता है, मतलब अगर आप दौड़ रहे हैं और आपका पैर आउटवर्ड ज़्यादा जाता है, तो आपको कुशन shoes लेने चाहिए। नेक्स्ट पैरामीटर आ जाता है shoes टाइप, यानी जूते का साइज़। आपके पैरों का साइज़ क्या है, तो हमेशा अपने एग्जैक्ट शू साइज़ के ही shoes सेलेक्ट करने चाहिए। अगर shoes टाइट होते हैं तो वो ब्लिस्टर और डिस्कम्फर्ट का कारण हो सकते हैं, इसलिए हमेशा ही अपने एग्जैक्ट शू साइज़ को ही चूज़ करें। फोर्थ हमारा आ जाता है कुशनिंग। Running shoes में कुशनिंग आपके पैरों को प्रोटेक्ट करता है और इम्पैक्ट को एब्जॉर्ब करता है। तो अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग करते हैं तो आपको ज़्यादा कुशन्ड shoes का इस्तेमाल करना चाहिए। नेक्स्ट पैरामीटर आ जाता है वेट। अगर आप लाइट वेटेड shoes प्रेफर करते हैं तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी और स्पीड ज़्यादा मिलती है, लेकिन अगर आपके लिए सपोर्ट और स्टेबिलिटी इंपॉर्टेंट है तो आपको स्लाइटली हैवियर shoes ही लेने चाहिए। नेक्स्ट हमारा आ जाता है टेरेन। टेरेन यानी कि आप किस रोड पे आ, मतलब आपका चलना किस रोड पे या किस टाइप के रूट पे ज़्यादा होता है। अगर आप रोड रनिंग करते हैं तो रोड running shoes चूज़ करें, और अगर आप ट्रेल रनिंग करते हैं तो ट्रेल running shoes का इस्तेमाल करें जो कि ग्रिप और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। अगर आप ऊपर के पैरामीटर्स पर नहीं जाना चाहते हैं तो आप कुछ रेप्यूटेड ब्रांड्स के shoes भी ले सकते हैं, ये भी एक अच्छा ऑप्शन होता है। आप उनके ऑनलाइन रिव्यू पढ़ें जिससे कि आपको पता चल पाए कि दूसरे लोग उस पर्टिकुलर मॉडल के बारे में क्या कह रहे हैं, और उसके अकॉर्डिंग भी आप अपने लिए एक अच्छे shoes का सिलेक्शन कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है फ्लेक्सिबिलिटी। एक अच्छे shoes ऐसे shoes होते हैं जो कि आपके पैरों के नेचुरल मोशन को फॉलो करें। नेक्स्ट आ जाता है हमारा बजट। आपके बजट के अकॉर्डिंग भी आप shoes selection कर सकते हैं। आपके बजट के अकॉर्डिंग भी आप shoes का सिलेक्शन कर सकते हैं, मगर ध्यान रहे कि क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, क्योंकि अच्छे running shoes आपके हेल्दी रहने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
And last but not the least, try before you buy, यानी कि पहले ट्राई ज़रूर करें। कभी भी ऑनलाइन ऑर्डर करने से पहले अगर पॉसिबल हो तो फिजिकल स्टोर में जाकर उन shoes को ट्राई ज़रूर करें जो कि आप लेना चाहते हैं। ये आपको सही साइज़ और फिट फिटिंग के shoes मिलने में मदद करेगा। तो दोस्तों ये थे कुछ फैक्टर्स जिनके बेसिस पर आप एक अच्छे shoes का सिलेक्शन कर सकते हैं। आप इन सारे कभी कभी ऐसा होता है कि आप इन सारे फैक्टर्स को तो मैच नहीं कर पाते हैं, लेकिन अगर आप इनमें से आ, कुछ फैक्टर्स को भी कंसीडर करते हैं तो भी आप अपने लिए एक अच्छे shoes का सिलेक्शन कर सकते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन आ जाता है कि कौन-कौन से टाइप के running shoes आपको मार्केट में देखने को मिलते हैं। तो running shoes भी कई अलग-अलग टाइप के होते हैं और ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से दौड़ रहे हैं और आपके पैरों का प्रकार क्या है और आपके पर्सनल प्रेफरेंसेस क्या हैं। लेकिन यहाँ पर हम कुछ मुख्य प्रकारों के बारे में बात करने वाले हैं। तो हमारा पहला शू टाइप आ जाता है न्यूट्रल running shoes. ये shoes उन लोगों के लिए होते हैं जिनके पैरों में अधिक प्रोनेशन या सुपरनेशन नहीं होता है, यानी कि ऐसा केस जिसमें आपका पैर ना तो ज़्यादा प्रोनेशन में जाए ना तो ज़्यादा सुपिनेशन में जाए, उस केस को हम कहते हैं न्यूट्रल केस। तो इस केस के लिए न्यूट्रल running shoes लेना आप प्रेफर कर सकते हैं। ये shoes जनरली कुशन्ड होते हैं और वर्सेटाइल भी होते हैं, जिनके यूज़ से आप कंफर्टेबल रनिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है स्टेबिलिटी running shoes. ये shoes उन लोगों के लिए होते हैं जिनके पैरों में माइल्ड प्रोनेशन होता है। इन shoes में एक्स्ट्रा सपोर्ट होता है आर्क एरिया में, जो कि आपके पैरों को स्टेबल रखने में हेल्प करते हैं। थर्ड आ जाता है मोशन कंट्रोल running shoes. इन shoes में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होता है जो एक्सेसिव इनवर्ड रोलिंग को रोकता है। कुशन्ड running shoes, इन shoes में एक्स्ट्रा कुशनिंग होती है जो इम्पैक्ट को एब्जॉर्ब करता है, स्पेशली लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग के लिए ये अच्छे माने जाते हैं। दोस्तों ये तो बात हुई running shoes के टाइप की। अब हम ये जान लेते हैं कि कौन सा running shoes आपके लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। तो इस, इस बारे में हम ये कहना चाहेंगे कि सबसे अच्छे टाइप के running shoes वही होता है जो आपके रनिंग स्टाइल, पैरों के शेप और पर्सनल प्रेफरेंस को ध्यान में रखते हैं। तो इसीलिए आपको रनिंग रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही अपने लिए एक सही running shoes का सिलेक्शन करना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आप इन फ्यूचर ऐसी ही वीडियोस चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।